दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे ही किसी भी राज्य के या लोकसभा के चुनाव नज़दीक आते हैं तो उस राज्य में किसकी सरकार बनेगी इस पर कयास लगने शुरू हो जाते हैं। चाहे सोशल मीडिया के पत्रकार हों, चाहे चैनलों के पत्रकार हों, चाहे समाचार पत्र हों, सब अपने अपने कयास लगाना शुरू कर देते हैं। सर्वे शुरू हो जाते हैं, प्री पोल शुरू हो जाते हैं और वो तब तक चलते रहते हैं जब तक चुनाव परिणाम आ ना जाए। मैं इस तरीके के जो ओपिनियन पोल होते हैं या सर्वे होते हैं, मैं उन पर निजी तौर पर तो भरोसा नहीं करता, क्योंकि ज़्यादातर ऐसे सर्वे या जो भी सिस्टम में इस तरीके से लोग आ, बताते हैं कि अभी इस पार्टी को इतनी सीट मिलेंगी, इसको इतनी मिलेंगी, इसको इतनी मिलेंगी, तो ईमानदारी उनमें कम झलकती है। यदि कोई भी सर्वे किया जाए जनता के बीच में जाकर, तो जनता की नब्ज का तो निश्चित रूप से पता चलता है, लेकिन यदि पहले से ही कोई सर्वे कोई कर रहा है, कोई कंपनी कर रही है, कोई चैनल कर रहा है, किसी के भी साथ मिलकर, और वो पक्षपातपूर्ण तरीके से कर रहा है, किसी पार्टी के लिए काम कर रहा है, किसी पार्टी के लिए सर्वे कर रहा है, किसी पार्टी को आ, कि, किसी पार्टी की जीत का दावा करके उस पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए ये कई सर्वे जो किए जाते हैं, ऐसे सर्वे निष्पक्ष नहीं होते। और मैं सीधे तौर पर कहूं तो ये पैसे लेकर किसी भी पार्टी के लिए इस तरीके के सर्वे कराए जाते हैं।
उन सर्वों से सर्वे से कितना मतलब फर्क पड़ता है या फायदा होता है उस पार्टी को? फायदा तो दोस्तों होता है, क्योंकि जो लोगों को दिखता है, लगता है कि भाई ये सर्वे जो आ रहे हैं इसमें इस पार्टी को बढ़त दिलाई जा रही है, ये जीतेगी, तो लोगों का भी मन भी यही बनने लगता है कि यार ये पार्टी जीतेगी। और वोटर भी आमतौर पर कई बार ऐसा सोचता है कि हम तो जीतने वाली पार्टी को ही वोट देंगे, हारे हुए के साथ कोई नहीं चलना चाहता। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि सारे सर्वे या प्री पोल जो भी इस तरीके के आंकड़े दर्शाए जाते हैं सर्वे करके कि सारे ही बेईमान होते हैं या सारे ही निष्पक्ष नहीं, निष्पक्ष सारे ही मतलब पक्षपातपूर्ण रवैया अपनाते हैं। कई निष्पक्ष रूप से भी होते हैं और इस तरीके के सर्वे सच्चाई के करीब होने के कारण जब रिजल्ट निकलते हैं तो उस सत्य के करीब भी दिखते हैं। तो दोस्तों, जो पिछले वर्षों में जो हाल रहा है, तो ऐसे ओपिनियन पोल संदेह के घेरे में रहे हैं और मुझे ये बताने की जरूरत नहीं है कि वो भयंकर रूप से झूठे साबित हुए। लेकिन जैसे कि आप जानते हैं कि haryana में भी आने वाले दो तीन महीनों में चुनाव होने हैं और haryana के बारे में भी कि haryana में किसकी सरकार बनेगी या किसकी सरकार बनने की संभावना है या कौन सी पार्टी बढ़त बना रही है, और यदि आज चुनाव हो तो कौन सी पार्टी सत्ता में आ सकती है, इसी तरीके का एक सर्वे पीपल्स पल्स एक कंपनी ने किया है। और यदि मैं इसमें इसमें जो रिजल्ट दिखाया है वो मुझे जो है किसी हद तक सत्य के करीब लगता है, इसलिए मैं आप लोगों को इससे रूबरू कराना चाहता हूं। दोस्तों, जो haryana के मूड की बात कही गई है इस सर्वे में, जो अभी हाल में हुआ है, तो इस सर्वे को हम यदि सच माने तो कांग्रेस को आने वाले विधानसभा चुनावों में यदि आज चुनाव होते हैं तो चौवालीस प्रतिशत वोट मिलने की संभावना जताई गई है। अब दूसरी पार्टी भाजपा और बीजेपी को इकतालीस परसेंट, यानी कांग्रेस को तीन प्रतिशत वोट अधिक बताए जा रहे हैं और इस तरीके से कांग्रेस को बढ़त मिलती दिख रही है। यदि हम अन्य पार्टियों की बात करें तो इनेलो को तीन प्रति इनेलो और बी एस पी को, चूंकि उनका आपस में समझौता चुनावी गठबंधन हुआ है, तो उन तीनों को तीन प्रतिशत वोट मिल सकते हैं। जे जे पी को दो प्रतिशत वोट मिल सकते हैं, आपको एक प्रतिशत वोट मिल सकते हैं और अदर्स को नौ प्रतिशत वोट मिल सकते हैं। अदर्स में और भी कई छोटी बड़ी छोटी पार्टियां हैं haryana में, और अदर्स में आज़ाद उम्मीदवार भी शामिल होते हैं। और haryana में आमतौर पर परंपरा रही है कि अक्सर पाँच दस परसेंट जो एम एल ए नब्बे में से आज़ाद उम्मीदवार के रूप में जीतते रहे हैं। तो इस तरीके से इस सर्वे को हम सच माने तो कांग्रेस बढ़त पर है। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि बढ़त पर तो है, लेकिन किसको कितनी सीटें मिलेंगी, तो ये सर्वे बताता है कि यदि आज चुनाव हो तो कांग्रेस को तैंतालीस से अड़तालीस सीटें मिल सकती हैं। और आप जानते हो कि haryana में विधानसभा की नब्बे सीटें हैं और आ, सरकार बनाने के लिए छियालीस सीटें चाहिए। बीजेपी को इस सर्वे में दूसरे नंबर पर दिखाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि बीजेपी कांग्रेस से काफी पिछड़ सकती है और बीजेपी को चौंतीस से लेकर उनतालीस सीट के बीच में कहीं सीटें मिल सकती हैं। इसी तरीके से हमने बाकी तो आपको बता दिया, कांग्रेस को तैंतालीस से अड़तालीस, भाजपा को चौंतीस से उनतालीस और अदर्स को तीन से आठ सीटें मिल सकती हैं। तो दोस्तों, लेकिन इसमें ये बात भी आपको ध्यान रखनी होगी कि ये जो सर्वे है ये अभी हुआ है, आने वाले समय में, आने वाले महीनों में, आने वाले हफ्तों में राजनीति में कब कब कोई घटना बड़ी घट जाए जिससे सारा पासा पलट जाए, तो ये कहना मुश्किल है। ये जो सर्वे बताता है कि यदि आज चुनाव हो तो ये स्थिति हो मतलब रह सकती है। और लेकिन इसके साथ ही इस सर्वे में एक चीज और कही गई है जो बड़ी महत्वपूर्ण है।
वो क्या है कि जो पूरे haryana में घूमकर इस कंपनी ने सर्वे किया, तो ये सर्वे बताता है कि लोकप्रियता के आधार पर सीएम कैंडिडेट भूपेंद्र सिंह हुड्डा सबसे आगे हैं। इनको चालीस प्रतिशत लोगों ने पसंद किया है और वर्तमान में जो haryana के मुख्यमंत्री हैं नायब सिंह सैनी भाजपा के, उनको तीस प्रतिशत लोगों ने पसंद किया है। वो तीस प्रतिशत लोगों की पसंद है। और जो कुछ महीने पहले तक haryana के सीएम थे, भाजपा पार्टी के सीएम थे मनोहर लाल खट्टर जी, वो खिसक कर सिर्फ नौ प्रतिशत पर आ गए। उनका जो ग्राफ है साढ़े नौ साल सीएम रहने के बाद नौ प्रतिशत पर नौ प्रतिशत तक गिर गया है। ये कुछ चौंकाने वाली बात है और किसी हद तक मनोहर लाल जी के लिए थोड़ी निराशाजनक भी है, क्योंकि उन्होंने साढ़े नौ साल haryana में राज्य किया और अभी वो कुछ महीने पहले तक haryana के सीएम थे। इसी कड़ी में सैल कुमारी सैलजा को सात प्रतिशत लोगों ने सीएम कैंडिडेट के रूप में पसंद किया है। हालांकि आदर्श में से भी चौदह परसेंट लोगों को पसंद किया। अब आदर्श में जो पार्टियां हैं, अब यदि उनकी वोट प्रतिशत देखें तो कोई बात बनती नजर नहीं आती, लेकिन आदर्श में से भाई कब कौन कैसे बन जाए, चाहे इनेलो हो, चाहे जे जे पी हो, चाहे आप हो, ये आदर्श वाली बात तो मेरी समझ से परे है कि इसमें जो है चौदह परसेंट जो आदर्श को भी आदर्श को भी लोगों ने पसंद किया है। अब आदर्श में अभय चौटाला है या आप पार्टी का कोई नेता है या कोई और पार्टी तो ऐसी है भी नहीं, बहुजन समाज पार्टी भी कोई ऐसा लगता नहीं है कि उनका कोई बंदा सीएम बन सकता, लेकिन सर्वे है तो है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का मुद्दा कि haryana में होने वाले आगामी विधानसभा चुनावों को लेकर ओपिनियन पोल, सर्वे, इस तरीके की गतिविधियां भी शुरू हो गई हैं। और इस इस सर्वे की यदि हम बात माने जो किसी हद तक आज की तारीख में सच्चाई के करीब लग रहा है, तो कांग्रेस इसमें बढ़त बनाए हुए है और भाजपा पिछड़ती नजर आ रही है। तो ये तो है सर्वे की बात, ओपिनियन पोल की बात। लेकिन दोस्तों जब चुनाव परिणाम निकलेगा या जब चुनाव होंगे तब तक गंगा नदी में बहुत पानी बह चुका होगा, तब तक क्या होगा वो कहना, ऐसी कोई भविष्यवाणी करना खतरे से खाली नहीं है। तो उस समय तक हमें इंतजार करना होगा। और हकीकत तो ये है कि जिस दिन चुनाव परिणाम निकलेंगे, असली जनता का जो सर्वे है, मूड है, उसी से ही पता चलेगा। तो दोस्तों देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर नए एपिसोड में नए मुद्दे के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान। नमस्कार।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।